Mission Shikshan Samvad, दैनिक नैतिक प्रभात, दिनांक 19 अगस्त वर्ष 2024 दिन मंगलवार। बाल कहानी राखी के धागे। तो आइए सुनते हैं आज की बाल कहानी राखी के धागे। एक जंगल में एक शेर रहता था। उसके आतंक से परेशान होकर सभी जानवर बारी बारी से उसके पास प्रतिदिन एक नियत समय पर पहुँचने लगे। उसी जंगल में एक नील गाय का जोड़ा रहता था। उसके दो छोटे छोटे बच्चे थे। जब नील गाय को पता चला कि अगले दिन शेर के पास पहुँचने की मेरी बारी है तो वह सोच में पड़ गया। उसकी पत्नी ने उसे इस तरह चिंतित देखकर कहा, आप इस तरह सोच में क्यों बैठे हैं? नीलगाय ने कहा, हमारे प्राणों पर संकट आ खड़ा हुआ है। कल शेर के पास पहुँचने की मेरी बारी है। उसकी पत्नी पुनः बोली, आप चिंता मत कीजिए, मैंने इसका उपाय खोज लिया है और मुझे पूरी आशा है कि तुम्हें कुछ नहीं होगा। यह कहकर उसने अपनी योजना के बारे में अपने पति को पूरी जानकारी दी और बोली कि मैं शेर के पास जा रही हूँ, आप चिंता मत करना। यह कहकर नील गाय की पत्नी थाली सजाकर शेर के पास जा पहुँची। जब शेर ने दूर से उसे आते हुए देखा तो वह तुरंत समझ गया कि इसके पति की यहाँ आने की बारी तो कल है, यह आज यहाँ क्यों आई है? यह सोचकर शेर उसी ओर बढ़ गया। नील गाय की पत्नी पास आकर बोली, प्रणाम भैया। प्रत्युत्तर में शेर ने अपना सिर हिलाया। वह आगे बोली, मैं आपको सदा अपना भाई मानते आई हूँ और हमेशा आपको भाई कहा है, इसलिए इस नाते मेरा फर्ज है कि रक्षाबंधन की पूर्व संध्या पर आपको राखी बांधूं ताकि आप सदा सुरक्षित और सुखी रहें। यह सुनकर शेर बहुत खुश हुआ और बोला, बहन, ये तो बहुत अच्छी बात है कि आप मुझे राखी बांधने आई हो। ठीक है, बांधिए। शेर की आज्ञा पाकर नील गाय की पत्नी ने शेर को राखी बांधी और बहुत सी मिठाई और पकवान खिलाए। मिठाई और पकवान खाकर शेर बहुत खुश हुआ। वह बोला, बहन, मांगिए, क्या चाहिए? यह सुनकर बहन कुछ भी नहीं बोली। शेर बोला, क्या बात है, तुम राजा और भाई दोनों के पास खड़ी हो, मेरे रहते हुए तुम्हें किस बात की चिंता?
मैंने तुम्हें वचन दिया है। नील गाय की पत्नी बोली, कल मेरे पति की यहाँ आने की बारी है। यह सुनकर शेर बोला, तुम मेरी धर्म की बहन हो। अगर मैं तुम्हारे पति को छोड़ दूँगा तो ये सबके साथ अन्याय और अनैतिक तथा भेदभावपूर्ण होगा। तुम्हारी रक्षा करना मेरा धर्म है और बहन के पति और बच्चों की रक्षा करना धर्म नहीं है। मैं जा रही हूँ बड़े विश्वास से जीवन की खुशियाँ मांगने आपसे आई थी। यह कहकर नील गाय की पत्नी चली गई और शेर उसे देखता रह गया। उसने अपने पति को जाकर विश्वास दिलाया कि उसे कल कुछ नहीं होगा। दूसरे दिन जब शेर के पास नील गाय पहुँचा तो शेर व्याकुल होकर कराह रहा था। शेर को कराहते देखकर नील गाय वैद्य को बुलाकर लाया और उसका उपचार कराया। जब शेर कुछ देर बाद स्वस्थ हुआ और होश में आया तो सारी हकीकत जानकर बोला, आज तुमने मेरी जान बचाई है, इसलिए जान के बदले जान वापस दे रहा हूँ। आप अपने घर जाइए। शेर की बात सुनकर नील गाय ने हाथ जोड़कर शेर को प्रणाम किया और अपने घर चला गया। उसकी पत्नी और बच्चों को तो विश्वास ही नहीं हुआ कि ऐसा हो सकता है। नील गाय बोला, आज रक्षाबंधन का पर्व है। तुम्हारे प्रेम भरे धागों की बदौलत मेरी जान बच गई। सचमुच प्रेम में बड़ी शक्ति है जो काल को भी जीत लेता है। नील गाय की पत्नी और बच्चे बहुत खुश हुए। संस्कार संदेश, प्रेम पर सारा ब्रह्मांड टिका है। सभी प्रेम की शक्ति से एक दूसरे की ओर घूमते हैं। आज की बाल कहानी के लेखक हैं जुगल किशोर त्रिपाठी, प्राथमिक विद्यालय बम्हौरी, कंपोजिट मऊरानीपुर, झांसी, उत्तर प्रदेश। कहानी वाचक नीलम भदौरिया, कंपोजिट विद्यालय पहरवापुर, विकास खंड मलवा, जनपद फतेहपुर, उत्तर प्रदेश। तो बच्चों, आज की बाल कहानी आपको कैसी लगी और आज की बाल कहानी से आपको क्या सीख मिली, कमेंट बॉक्स पर ज़रूर बताइएगा। कल फिर मिलेंगे एक नई कहानी के साथ। कहानी सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।